फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ orange ice cream की रेसिपी। बच्चे हो या बड़े, ice cream सबको बहुत पसंद होता है फ्रेंड्स। और यकीन मानिए, ice cream घर में बनाना भी बहुत इजी होता है। आप एक बार अगर बना लेंगे तो हमेशा घर में ही बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये ice cream सिर्फ थ्री इंग्रेडिएंट्स से हम घर में आसानी से बना सकते हैं। तो आइए झटपट ये टेस्टी और यम्मी यम्मी ठंडी ठंडी ice cream बनाना शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं बबली, आपका स्वागत करती हूं Babli pandey kitchen में।
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन भी दबाएं और उसके साथ आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, तो सबसे ऊपर वाला ऑल वाला टच करें, जिससे कि मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। फ्रेंड्स, orange ice cream बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो फ्रेश ऑरेंज लिए हैं और अभी ऑरेंज का सीज़न है फ्रेंड्स, और इसका ice cream बहुत ही टेस्टी और रिफ्रेशिंग लगता है। तो आप दो फ्रेश ऑरेंज ले लें, हमें इसका जूस निकालना है। तो आपके पास जो भी जूसर है उसमें इसका जूस आप निकाल सकते हैं, लेकिन बिना जूसर के भी ये बहुत ही ज़्यादा जूसी होता है, तो ऐसे भी निचोड़ के इसका जूस निकाला जा सकता है। जैसे नींबू निचोड़ते हैं उस तरीके से आप इसको निचोड़ लें। तो सारे ऑरेंज को मैंने कट कर लिए हैं और मैं यहाँ पे जूस निकालने के लिए ये हैंड जूसर जो आता है उसका इस्तेमाल कर रही हूँ। इसमें ऑरेंज या फिर मौसमी का जूस निकाला जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ईज़िली इसका जूस निकाल आया और इसका जो पल्प और बीज है ये अलग हो रहा है। और इसके बाद जूस को हम छन्नी से छान लेंगे, जिससे कि उसका पल्प और बीज अलग हो जाए और सेपरेट जूस हमें अलग मिल जाए। तो इसको छान के हम साइड में रख लेते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक बड़ा सा बाउल लिया है और हमें चाहिए क्रीम। तो मैंने लिया है एक कप whipped cream. आप whipped क्रीम लें या फिर फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं, लेकिन वो एकदम चिल होना चाहिए फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान रखें। और तीन से चार मिनट के लिए हमें इसमें hand mixer चलाना है। तो जब तक ये थिक ना हो जाए और क्वांटिटी में डबल ना हो जाए तब तक हमें ये मिक्सर चलाते रहना है हाई स्पीड में। तो आप देख सकते हैं ये क्वांटिटी में बढ़ रहा है और थिक भी हो रहा है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम ये परफेक्टली विप्ड हो चुका है। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ three fourth cup condense milk. Friends, condense milk इसमें डालना बहुत ज़रूरी है, इससे बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है। तो आप चीनी ना डालें, कंडेंस मिल्क ही डालें। और आप चाहें तो हाफ कप भी डाल सकते हैं, लेकिन ice cream थोड़ा मीठा ही अच्छा लगता है, इसलिए मैंने इसमें थ्री फोर्थ कप डाला है। तो इसको भी एक बार मिक्स कर लेते हैं। और इसके बाद जो हमने orange juice निकाल के रखा था वो है क्वांटिटी में हाफ कप, वो भी मिक्स करेंगे हम इसमें।
और फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे हाफ टी स्पून डाल रही हूँ ऑरेंज एसेंस। टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और इसके बाद ऑरेंज फूड कलर मैं डाल रही हूँ। तो ये दोनों चीज़ें ऑप्शनल है फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाने के लिए डाल रही हूँ। मेन ये थ्री इंग्रेडिएंट्स से ही ice cream बनता है, ऑरेंज, व्हिप क्रीम और कंडेंस मिल्क। इन सारी चीज़ों को एक बार फिर से अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस ice cream में तो मैंने क्रीम का इस्तेमाल किया है, लेकिन मेरे चैनल पे without cream, without condense milk, without hand mixer और बिना गैस जलाए ice cream की रेसिपी है, तो मैं उसका लिंक भी नीचे दे दूँगी, आप देख के उसको आसानी से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा ये मिश्रण तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स, ice cream को जमाने के लिए इस तरह का कोई भी कंटेनर आप ले सकते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि उसका ढक्कन अच्छी तरह से बंद होता हो, वो एयर टाइट हो। तो इसमें हम ये ice cream का अपना मिश्रण डालेंगे। तो आप देख सकते हैं मेरा दो कंटेनर फुल हो चुका है एक कप क्रीम से। तो इसको हम एक बार टैप कर लेंगे कि ये जो अच्छी तरह से सेट भी हो जाए और एयर बबल्स हैं वो निकल जाए। तो दोनों को टैप कर लेते हैं एक बार। इसके बाद मैं ऊपर से लगा रही हूँ फॉयल पेपर, जिससे कि इसमें आइस क्रिस्टलाइज ना हो। आप इसके बिना भी बस ऐसे ढक्कन लगा सकते हैं, लेकिन एयर टाइट ढक्कन होना चाहिए, तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। तो दोनों को अच्छी तरह से हम पैक कर लेंगे। तो देखिए मैंने ढक्कन लगा लिया है। दोनों कंटेनर को मैंने अच्छी तरह से पैक कर लिया है। अब चलते हैं इसको फ्रीज़र में रखने। तो फ्रेंड्स, हम इसको फ्रीज़र में रख देंगे आठ से दस घंटे के लिए या फिर पूरी रात छोड़ देंगे और इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, आठ से दस घंटे हो चुके हैं और मैंने पूरी रात इसको फ्रीज़र में छोड़ दिया था और अब हमारा ice cream रेडी है। तो इसको मैं सर्व करके दिखाती हूँ आपको। और आप देख सकते हैं ऊपर से आइस क्रिस्टलाइज भी नहीं हुआ है। तो अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। वाह, ये देखिए कितना परफेक्टली हमारा ice cream सेट हुआ है फ्रेंड्स। और ये देखिए कितना सुंदर लुक आया है।
ठीक है कट कर इस साइड ऑन
तो यम्मी यम्मी ice cream घर में बनके तैयार हो गया।
ठीक है तो बता दे ये वाले।
आपने देखा सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स से हमने कितना आसानी से घर में इसको बना लिया है। तो फ्रेंड्स, बाहर का ice cream खाना हेल्दी नहीं होता है, केमिकल्स भी होते हैं उसमें, प्रिजर्वेटिव भी होता है। तो इस तरीके से घर में आप आसानी से कभी भी ice cream बना के बच्चों को खिलाइए, बच्चे एकदम आपके खुश हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट में। पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिएगा।
देखइयो काट के। चम्मच में।
चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।